श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे साल 2024 में Margashirsha Amavasya की तिथि क्या होगी, दिन क्या होगा, वार क्या होगा, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, स्नान दान का मुहूर्त क्या है तथा इसका महत्व क्या है और कौन-कौन से नियम हमें इस दिन अवश्य ही करने हैं। इस दिन हमें अपने कुल के देवी देवताओं को किस प्रकार से प्रसन्न करना है, अपने पितरों के निमित्त कौन से कार्य इस दिन अवश्य ही करने हैं, वो सभी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। सनातन धर्म में पूर्णिमा तथा अमावस्या दोनों ही तिथि का विशेष महत्व है। हर माह में आने वाली अमावस्या बहुत ही विशेष होती है। इस दिन स्नान, दान तथा विभिन्न प्रकार के कार्य करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। अमावस्या के दिन भगवान श्री हरि, भगवान शिव और माँ गंगे की खास तौर पे पूजा अर्चना उपासना की जाती है। अमावस्या के दिन पितरों को भी समर्पित होता है, इसलिए इस दिन पितरों के निमित्त दान, तर्पण इत्यादि जैसे कार्य करने चाहिए। पितरों की आत्मा को इससे शांति मिलती है और बदले में पूर्वज जो हैं हमारे, वह हमें आशीर्वाद देते हैं। हमारे शास्त्रों में बतलाया गया है, जिस व्यक्ति पर अपने पितरों का आशीर्वाद होता है, पूर्वजों का आशीर्वाद होता है, उस व्यक्ति की कुंडली में यदि किसी भी प्रकार का दोष भी है तो वह भी उसे पीड़ा या उस पर दुष्प्रभाव उसका नहीं पड़ता है। वेद पुराण शास्त्र कहते हैं, जिस व्यक्ति के पितर प्रसन्न होते हैं उस व्यक्ति पर सभी देवी देवताओं की कृपा होती है। इसलिए अमावस्या का दिन बहुत ही विशेष है। इस दिन कुल के देवी देवताओं के निमित्त भी कुछ कार्य अवश्य ही करने चाहिए और कौन-कौन से कार्य हैं अब उन्हें हम जान लेते हैं। 2024 में Margashirsha माह की अमावस्या की तिथि का आरंभ 30 नवंबर की सुबह दस बजकर के उनतीस मिनट पर होगा एवं इसकी समाप्ति 1 दिसंबर की सुबह ग्यारह बजकर के पचास मिनट पर हो जाएगा। हम सभी 30 तारीख को ही अमावस्या को मानेंगे क्योंकि इस दिन पूरे दिन की अमावस्या रह रही है, दिन भी शनिवार है। शनिवार होने की वजह से इस दिन आप पीपल की भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन यदि आप एक तारीख की अमावस्या को मानते हैं तब पीपल को स्पर्श नहीं कर सकते हैं, पीपल की पूजा नहीं कर सकते हैं। अमावस्या का दिन जो होता है वह पीपल की पूजा के लिए बहुत ही उत्तम माना जाता है।
आइए अब हम जानते हैं स्नान दान का मुहूर्त क्या होगा। अमावस्या के लिए स्नान दान का मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त में सुबह पाँच बजकर के आठ मिनट से लेकर के सुबह के छः बजकर दो मिनट तक रहेगा। लगभग हमें एक घंटे का समय प्राप्त हो रहा है स्नान के लिए तथा दान के लिए। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का विशेष महत्व होता है। यदि संभव हो सके तो गंगा जी में स्नान करें और यदि किसी भी कारणवश संभव ऐसा ना हो तब घर के जल में ही आप गंगा जल मिला करके फिर उससे स्नान करें। यह भी उसी समान पुण्य को देने वाला होता है। स्नान करने के पश्चात गीले वस्त्रों से ही आप देवी देवताओं तथा पितरों के निमित्त तर्पण अवश्य ही करें। तर्पण में तिल, काले तिल का उपयोग अवश्य करना चाहिए। जितने ज़्यादा तर्पण में काले तिल होते हैं उतने वर्षों तक आपके पूर्वज जो है वह सुख को भोगते हैं। देवी देवता भी काले तिल को डालकर तर्पण करने से बहुत जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। इसके पश्चात वस्त्र को धारण करें जो कि साफ और स्वच्छ हो। सूर्य नारायण को जल अर्पण करें और अपने कुल के देवी देवताओं के नाम से भी जल अर्पण करना चाहिए। दैनिक पूजा को संपन्न कर लें। इस दिन भोलेनाथ की पूजा और भगवान विष्णु की पूजा विशेष रूप से होती है। यदि आपसे संभव बन पड़े तो इस दिन गंगा पूजा अवश्य ही करना चाहिए। यदि आप घर में हैं तो घर में किस प्रकार से गंगा पूजा की जाती है उसका वीडियो पहले ही डाला हुआ है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। अमावस्या के दिन पीपल की पूजा भी विशेष रूप से की जाती है। अब हम जानते हैं इस दिन किन किन चीज़ों का दान करना है। इस दिन सबसे पहले तो आपको अपने पितरों के निमित्त तथा अपने कुल के देवी देवताओं के निमित्त दीप दान अवश्य ही करने चाहिए। दीपक में काले तिल डाल करके तब दीपक को प्रज्वलित करें। इस दिन पीपल के वृक्ष के नीचे भी दीप दान करना चाहिए। पीपल में सभी देवी देवताओं के साथ ही हमारे पूर्वज पीतर जितने होते हैं उनका भी वास माना गया है। दीप दान जितना छोटा सा दिखाई देता है इसका प्रभाव उतना ही तेज होता है, इसलिए दीप दान तो अवश्य ही करने चाहिए। इस दिन ज़रूरतमंदों को भोजन का दान करना चाहिए, वस्त्र का दान करना चाहिए। गाय के लिए तथा पक्षियों के लिए भोजन को निकालना चाहिए। जो भक्तगण किसी भी कार्य को ना कर पाते हों उन्हें कम से कम गाय को इस दिन भोजन अवश्य ही कराना चाहिए। साथ ही भगवत गीता का पाठ करना चाहिए या फिर सुनना चाहिए। इससे भी पितरों की आत्मा को भी शांति मिलती है और जो है घर में भी सुख शांति का वास होता है। वैसे भी शास्त्रों में कहा गया है मार्गशीर्ष माह में यदि किसी भी प्रकार का आप पूजा पाठ, जप, तप, दान इत्यादि करते हैं, वह सभी चीज़ें भगवान श्री कृष्ण को बहुत अधिक प्रसन्न करती हैं और इसी के लिए भगवान श्री कृष्ण की कृपा अपने भक्तों पर सदा सदा बरसती रहती है। काले तिल का दान करने से देखिए शनि देव भी बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं, क्योंकि काला तिल जो है शनि देव का बहुत ही प्रिय है और शनिवार का दिन है। शनि देव की कृपा प्राप्ति के लिए यह बहुत ही उत्तम माना जाता है।
तिल के दान करने से घर में नकारात्मक ऊर्जाएँ नहीं आती हैं, दूर रहती हैं। इस माह में गुड़ का दान करने से भी व्यक्ति को सफलता की प्राप्ति होती है। यदि किसी भी कारणवश किसी भी व्यक्ति के जीवन में बार बार बाधाएँ उत्पन्न होती हैं या भाग्य उसका साथ ना दे रहा हो, तब ऐसे में इस दिन गुड़ का दान अवश्य ही करना चाहिए। देखिए, गुड़ का दान करने से कुंडली में सूर्य और मंगल दोनों ही मजबूत होते हैं एवं सौभाग्य की प्राप्ति होती है। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको बहुत अधिक पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।